कंप्यूटर पर सबसे अच्छा निबंध कैसे लिखें, चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले रूपरेखा डालेंगे और रूपरेखा के अंतर्गत प्रस्तावना, फिर कंप्यूटर क्या है यानी कंप्यूटर का अर्थ क्या है, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति, कंप्यूटर की खोज, कंप्यूटर का महत्व, कंप्यूटर से लाभ और कंप्यूटर से हानियां तथा उपसंहार। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना और प्रस्तावना में लिखेंगे, कंप्यूटर एक नवीनतम तकनीक है जो ज़्यादातर जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है। यह कम समय और कम श्रम शक्ति से बहुत अच्छा परिणाम देता है। कम श्रम शक्ति का मतलब है कम मेहनत से बहुत अच्छा परिणाम देता है। आधुनिक समय में बिना कंप्यूटर के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। हम लोग कंप्यूटर में इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधुनिक कंप्यूटर बेहद क्षमतावान, संभालने में आसान और ज़्यादा से ज़्यादा कार्यों को संपादित कर सकने वाले हैं। पूरे मानव समाज के लिए कंप्यूटर विज्ञान का एक अनोखा वरदान है। इससे सीखने में बहुत कम समय लगता है। अपने सुगमता और कार्यक्षमता के कारण इसका प्रयोग व्यापक रूप से होता है, जैसे ऑफिस, बैंक, होटल, शिक्षण संस्थान, स्कूल, कॉलेज, दुकान, उद्योग आदि में कई लोग अपने बच्चों के लिए लैपटॉप और डेस्कटॉप खरीदते हैं, जिससे अपनी पढ़ाई से संबंधित कार्य और कंप्यूटरीकृत वीडियो गेमों का आनंद ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे कंप्यूटर क्या है। तो कंप्यूटर एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। इसमें आप अपने डाटा व सूचनाओं को सुरक्षित रख सकते हैं। कंप्यूटर एक यांत्रिक मशीन है जो किसी भी प्रकार की गणना को बहुत आसानी से कर सकता है। इसके द्वारा किसी भी काम को आसानी से कम समय में पूरा किया जा सकता है। कंप्यूटर बेहद ही कम समय में गणना करके तथ्यों को अपनी स्क्रीन पर दिखा देता है। आधुनिक युग को कंप्यूटर का युग कहा जाता है। फिर हेडिंग डालेंगे कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति। तो कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति कंप्यूट शब्द से हुई है। C O M P U T compute शब्द से हुई है, जो कि एक लैटिन भाषा का शब्द है और इसका अर्थ है गणना करना। कंप्यूटर का अर्थ क्या हुआ? गणना करना। कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बबेज, जिनका जन्म लंदन में हुआ था, वहां की आधिकारिक भाषा अंग्रेजी थी, इसीलिए कंप्यूटर अंग्रेजी में है। फिर नेक्स्ट हेडिंग कंप्यूटर की खोज। तो कंप्यूटर विज्ञान का एक महान आविष्कार है। इसने विज्ञान की दुनिया को पूरी तरह से बदल कर रख दिया है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। कंप्यूटर की खोज चार्ल्स बबेज द्वारा 19वीं शताब्दी में की गई थी। माना जाता है कि 1622 ईस्वी में अबेकस ने एक यंत्र की खोज की थी जिसे कंप्यूटर कहा गया था, लेकिन इस आधुनिक युग में हम जिस कंप्यूटर का उपयोग करते हैं उसकी खोज चार्ल्स बबेज के द्वारा ही की गई है। फिर हेडिंग डालेंगे कंप्यूटर का महत्व अथवा उपयोगिता।
तो कंप्यूटर ने विज्ञान, तकनीकी, शिक्षा और समाज के क्षेत्र में काफ़ी विकास किया है। कंप्यूटर का इस्तेमाल आज हर क्षेत्र में किया जा रहा है। कुछ प्रमुख क्षेत्र इस प्रकार हैं। पहला है शिक्षा के क्षेत्र में। आज शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग बढ़ता ही जा रहा है। आज बच्चों को कंप्यूटर के माध्यम से बहुत सारी जानकारियाँ उपलब्ध कराई जाती हैं। आज कंप्यूटर के माध्यम से बच्चों को नए-नए तरीकों से पढ़ाया जा सकता है, जिससे उनका विकास बहुत तेजी से हो सकता है। फिर है चिकित्सा के क्षेत्र में। तो आज कंप्यूटर के माध्यम से चिकित्सा के क्षेत्र में भी बहुत बदलाव देखने को मिले हैं। अस्पतालों में इसका उपयोग लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इससे मरीजों की जानकारी आसानी से रखी जा सकती है, उनकी बीमारियों की जांच आसानी से की जा सकती है, उन्हें देखा जा सकता है, परखा जा सकता है। फिर नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे व्यापार के क्षेत्र में। आज व्यापार के क्षेत्र में भी कंप्यूटर का उपयोग अधिक बढ़ गया है। आज गूगल जैसी कंपनियाँ इसी आधार पर चल रही हैं। कंप्यूटर व इंटरनेट के माध्यम से व्यापार को देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक भी आसानी से पहुँचाया जाता है। फिर नेक्स्ट, कंपनियों में। वर्तमान समय में कंपनियों का संपूर्ण कार्य कंप्यूटर के माध्यम से ही किया जा रहा है, क्योंकि कंप्यूटर के माध्यम से अधिक काम को कम समय में आसानी से किया जा सकता है। इसके माध्यम से डाटा को आसानी से अधिक समय के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है और समय आने पर इसे आसानी से ढूंढा भी जा सकता है व उपयोग में लिया जा सकता है। इसी प्रकार से घरों में कंप्यूटर का उपयोग टिकट बुकिंग कराने के लिए, बिजली का बिल भरने के लिए, प्रोजेक्ट आदि बहुत से कार्यों में कंप्यूटर का उपयोग होता है या इसका महत्व है। फिर हेडिंग डालेंगे कंप्यूटर के लाभ। तो आज हर जगह कंप्यूटर का उपयोग बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि मनुष्य के मुकाबले बहुत तेजी से काम करता है। यह बहुत बड़ी गणना को कुछ ही सेकंडों में कर सकता है। आज हर चीज कंप्यूटर पर मौजूद है। आप अपना सारा डाटा कंप्यूटर में स्टोर करके रख सकते हैं और उसे कभी भी उपयोग में ला सकते हैं। आप कभी भी और कहीं भी अपने दोस्तों के संपर्क में video call, email, social networking जैसी सुविधाओं के माध्यम से जुड़ सकते हैं। आप इंटरनेट पर कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बैंकिंग जैसी सुविधाओं में कंप्यूटर तकनीक का जवाब नहीं है। आप घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से या कंप्यूटर से किसी को भी रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आज मोबाइल रिचार्ज, बिजली का बिल जमा करने से लेकर के ऑनलाइन शॉपिंग तक, यहाँ तक कि हवाई जहाज तक कंप्यूटर द्वारा उड़ाए जा रहे हैं, वह भी बिना कोई गलती किए। शिक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र में कंप्यूटर ने दुनिया को बदल दिया है।
आप घर बैठे ही बेस्ट टीचर संस्थाओं से शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। और चिकित्सा की बात करें तो दुनिया के बेहतर डॉक्टर से इंटरनेट पर परामर्श ले सकते हैं। और अब तो मेडिकल स्टोर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही दवाइयाँ भी ऑर्डर कर सकते हैं, चाहे वह आपके शहर में मिलती हों या ना मिलती हों। और इसके बाद हेडिंग डालेंगे कंप्यूटर से हानियाँ। तो जहाँ एक ओर कंप्यूटर लोगों को स्मार्ट बना रहा है, वहीं दूसरी ओर इसका ज़रूरत से ज़्यादा प्रयोग बीमार भी बना रहा है। कंप्यूटर और मोबाइल का अधिक प्रयोग स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो रहा है। मोबाइल और कंप्यूटर स्क्रीन पर ज़्यादा लगातार देखते रहने से ज़्यादा नुकसान आंखों को होता है। लोगों का मिलना जुलना बंद हो गया है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग किसी के घर जाकर मिलने से बेहतर उनसे सोशल नेटवर्किंग साइट पर जैसे फेसबुक है, व्हाट्सएप है, चैट करना ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ तक कि एक घर में ही रह रहे चार व्यक्ति भी अपने अपने मोबाइल फ़ोन से ही चिपके रहते हैं। बड़ी बड़ी कंपनियों और फैक्ट्रियों में कई कई मजदूरों का काम कंप्यूटर और रोबोट करने में लगे हैं, जिससे बेरोजगारी भी बढ़ी है। इंटरनेट बैंकिंग का उपयोग सावधानी से न करने पर आप अपने पर्सनल डाटा को चोरी भी करवा सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पर्सनल डाटा चोरी करने का खतरा रहता है, जिससे कई यूजर्स को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। इसी प्रकार सोशल नेटवर्किंग साइट पर भी सावधानी से काम न करने पर भी इंटरनेट के माध्यम से ठगी जैसे बहुत बड़े पैमाने पर अपराध हो रहे हैं। फिर हेडिंग डालेंगे उपसंहार और लिखेंगे, वर्तमान समय में कंप्यूटर बहुत उपयोगी उपकरण है जो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हो गया है। हमें इसका उपयोग शिक्षा, चिकित्सा आदि क्षेत्रों में और अधिक बढ़ाना होगा, लेकिन इसकी उपयोगिता के साथ साथ हमें इससे होने वाले दुष्परिणामों को भी नजरअंदाज नहीं करना होगा। हमें इन दोनों के मध्य सामंजस्य बैठाना होगा और इसका सही से उपयोग करना होगा। इसी के साथ आप सभी लोगों को धन्यवाद।